वन क्षेत्र केसली की वीट घाना के बीट गार्ड प्रकाश दुबे को फर्नीचर मार्टलाइसेंस धारी सतीश पांडे के छोटे भाई प्रदीप और शैलेंद्र पांडे ने लाठियों से की मारपीट। घायल श्री प्रकाश ने बताया कि इन लोगों ने मुझसे पहले भी कहा था कि तुम इस क्षेत्र में नहीं आना, पर ड्यूटी वन सुरक्षा करते समय ही इन्होंने मारपीट की, जिसकी केसली पुलिस थाना में एफआईआर दर्ज करा दी गई है, जिसमें दोनों आरोपियों के खिलाफ धारा तीन सौ तिरपन, तीन सौ बत्तीस, पाँच सौ छह के तहत मामला दर्ज किया गया है। पर अभी तक केसली पुलिस की लाचार सुरक्षा व्यवस्था उजागर हो रही है। बुधवार तीन बजकर तीस मिनट पर वनकर्मी को मरामाधा क्षेत्र पर की जमकर मारपीट पर आरोपियों को अभी तक पुलिस ने गिरफ्तार नहीं किया है। पुलिस थाना केसली अंतर्गत मारामाधा की घटना है।
आपकी आपकी जो घटना हुई है आपके साथ कितने लोगों ने मारपीट की?
जी। दो लोगों ने।
और कौन किस किस ने?
सतीश पांडे और एक प्रदीप पांडे।
प्रदीप पांडे। इन लोगों ने क्यों की मारपीट आपके साथ?
ये सतीश पांडे है जो मरामादे में फर्नीचर खोले उस कारण से हो सकता है।
जी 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 जी
और वो उनसे कोई आपसी बुराई नहीं हमारी उससे ना कोई कुछ।
जी जी।
फर्नीचर खोले हैं वो तो।
तो क्या तो तो क्या वो
और हमारे कार्य में ये बाधा डालता है।
अच्छा क्या किस वजह से डालता है?
हाँ कहता है कि तुम यहाँ नौकरी नहीं कर पाओगे, ये नहीं कर पाओगे।
हम्म अच्छा क्या है वो उनका कोई फर्नीचर मार्ट चलता है क्या वहाँ पे?
हाँ वहाँ मरामादे में फर्नीचर मार्ट है।
कौन चलाता है?
यही पे है सतीश पांडे।
अच्छा इनके यहाँ क्या प्रकरण कोई जब्ती अब्ती हुई थी?
हाँ जब्ती हुई हैं और सब हुआ है।
अच्छा तो क्या अवैध चिराई का कुछ इनके पास स्टॉक मिला था?
हाँ हाँ स्टॉक मिला।
कब मिला था? कितने बार जब्ती हुई?
अब ये तो हम नहीं बता सकते, लेकिन डी एफ ओ साहब वाली भी जब्ती हुई थी वहाँ फर्नीचर वाले।
हम्म अच्छा क्या कितना सामान वामान क्या मिला था? है आपको मालूम?
सामान तो नहीं, ये तो नहीं।
तो तो यही वजह है कि उन लोगों ने आपके साथ कहाँ कहाँ क्या क्या मारा था?
हाँ हाँ। हमने लाठी चार्ज करी पहले तो पूरे भर ताकत से, बहुत मारा।
हम्म कहाँ कहाँ चोटें आई आपको?
ये हाथ में आई है।
जी आपने इसकी शिकायत पुलिस थाने में की?
हाँ पुलिस थाने में की रिपोर्ट दर्ज हो गई है।
जी।
और जहाँ तक लगता है हमें राहत मिलेगी उससे और हाँ और अभी तो गारंटी।
आपने आपके जो अधिकारी हैं।